नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे rewari ki badi khabre के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बताता हूं कि लंबे समय बाद rewari में एक बार फिर कोरोना का खतरा बढ़ गया है। गुरुवार को मतलब आज के दिन तीन पॉजिटिव केस मिले हैं, हालांकि तीनों में ओमिक्रॉन की पुष्टि नहीं हुई है। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने तीनों पॉजिटिव लोगों के संपर्क में आए लोगों की पहचान भी शुरू कर दी है। आपको बता देता हूं कि इससे पहले सत्रह दिसंबर को rewari में एक पॉजिटिव केस मिला था, अब वह ठीक है। गुरुवार को जो पॉजिटिव तीन केस मिले उनमें से दो rewari शहर से और एक व्यक्ति बावल का रहने वाला है। तीनों के दो दिन पहले ही सैंपल लिए गए थे, उन्हें सिर्फ कोरोना की पुष्टि हुई है, ओमिक्रॉन की पुष्टि नहीं हुई है। तीनों लोग भी लोग अभी तक स्वस्थ हैं, हालांकि उनमें कुछ लक्षण थे, उसके चलते उनका सैंपल लिया गया था और अब तीनों को घर में ही आइसोलेट किया गया है। स्वास्थ्य विभाग की एक टीम तीनों पर नजर रख रही है। बता दें कि सत्रह दिसंबर को एक पॉजिटिव जो केस मिला था वो पूरी तरह स्वस्थ हो चुका था। इससे पहले दो माह तक rewari में पॉजिटिव केस शून्य थे, मतलब एक भी केस नहीं था। अब आपको बता देता हूँ कि जो टेस्टिंग है rewari के अंदर वो बढ़ गई है। गुरुवार को जिले में सोलह सौ छह सैंपल लिए, साथ ही चौदह सौ चवालीस लोगों की रिपोर्ट अभी पेंडिंग चल रही, मतलब अभी चौदह सौ चवालीस लोगों की रिपोर्ट नहीं आई है। अच्छी बात यह है कि वहीं पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई गई है। और ख़ास बात यह भी है कि rewari में जो फर्स्ट डोज की हम बात करें तो लगभग सौ प्रतिशत आबादी को पहली डोज लग चुकी है। हालांकि कुछ लोग बच रहे हैं, लेकिन निन्यानवे पॉइंट आठ के आसपास परसेंट के लोगों को लग चुकी है। आपको ये बता, बता देता हूँ कि वैक्सीनेशन का जो लोग वैक्सीन जल्द से जल्द लगवा रहे हैं, और आप देख सकते हैं आज की ये फ़ोटो जहाँ पर दीपक शर्मा जी भी लगवा रहे हैं, जो कि न्यूज़ देते हैं, आप सभी को पता है। और आज इन्होंने मीरपुर में अपनी सेकंड डोज लगवाई है। तो आप लोगों से भी यही निवेदन है कि प्लीज़ आप भी अपनी दोनों वैक्सीन की डोज जल्द से जल्द लगवा लीजिए। और rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रोजाना आपको rewari ki badi khabre इस चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।